Hello students, welcome back. Jan attempt JEE mains का जो होने वाला है उसके लिए सिर्फ दो ढाई महीने ही बचे हैं। फटाफट कॉपी और कलम लीजिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और अपना प्रिपरेशन चेक कीजिए एक बार कि प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है ना। क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है तो डीमोटिवेट नहीं होना है और क्वेश्चन पे प्रैक्टिस करना है और कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। और अगर हो गया तो, तो बहुत बढ़िया, और क्वेश्चन पे और प्रैक्टिस कीजिए, तब भी आपको प्रैक्टिस ही करना है। क्वेश्चन पे प्रैक्टिस रहेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, तभी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। टाइम लगेगा लेकिन क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। स्पीड है तो, तो बहुत बढ़िया है, स्पीड नहीं भी है तो भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन का सॉल्व होना। कॉन्सेप्ट जो है ना क्वेश्चन के रिगार्डिंग मतलब क्रैक कर जाना कि मतलब इसको इस मेथड से मतलब प्रोसीड करेंगे, ये स्टेप होगा तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फटाफट आप इस क्वेश्चन को वीडियो देखने से पहले, मतलब इस सॉल्यूशन देखने से पहले आप एक बार सॉल्व जरूर कीजिए, ठीक है। और देखिए हम लोग कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो आपके पास सम ऑफ द सीरीज ये गिवन है, कौन सा मेथड अप्लाई कर लिया जाए। मेथड करने का मतलब है किस चैप्टर से किया जाए। चलो हम लोग इसको ना कुछ complex numbers का यूज करते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आपको अगर पहले कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस किया होगा ना जिसमें कुछ ऐसा दिखता हो, आपने एक बहुत पॉपुलर क्वेश्चन होता है ट्रिग्नोमेट्री का, sine two pi by seven, sine four pi by seven plus बीच में and plus sine eight pi by seven, इस टाइप का प्रॉब्लम होता है जो आपने complex numbers का यूज किया है। तो यहाँ पे भी इस क्वेश्चन को हम लोग कॉम्प्लेक्स का ही यूज करके क्वेश्चन को प्रोसीड करेंगे। अब जिन्होंने वो क्वेश्चन पे प्रैक्टिस किया होगा साइन साइन वाला जो भी मैंने बोला, इसमें भी वही सेम मेथड अप्लाई कर देना है। कैसे, ध्यान से देखिएगा। तो जो हमें निकालना है उसको एस मान लेते हैं, जैसे जैसा था ना वैसे ही मान लेता हूँ, एस मान लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि साइन वाला पार्ट को एस मानते हैं एंड कॉस वाले पार्ट को सी मानते हैं। तो एस इक्वल टू कितना लिखा हुआ है, एन सी वन, और यहाँ पे लिखा हुआ है sine x plus N C two, and then यहाँ पे लिखा हुआ है sine two x and plus dot dot plus यहाँ पे एन सी एन, और यहाँ पे लिखा हुआ है साइन एन एक्स, ठीक है, ये लिखा हुआ है मेरे पास। अब यहाँ पे एक काम और करना है, अभी तक हमारे पास साइन, यहाँ पे साइन टू एक्स मतलब साइन वाला पार्ट गिवन है, यहाँ पे एक आपको कॉस वाला पार्ट अज्यूम करना है, सपोज करना है, जिसको मैंने सी से रिप्रेजेंट कर दिया। यहाँ पे क्या लेना है, एन सी वन से स्टार्ट था ना, यहाँ पे आपको एन सी जीरो से लेना है, ठीक है, एंड देन प्लस यहाँ पे लिखेंगे एन सी वन और यहाँ पे लिखेंगे कॉस एक्स प्लस यहाँ पे एन सी टू और यहाँ पे हो जाएगा cos two x plus dot dot plus यहाँ पे लिखेंगे एन सी एन और यहाँ पे हो जाएगा कॉस एन एक्स, राइट, ठीक है। अब इसके बाद आपको जो साइन वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट है, एक एक स्टेप को नोट कर लेना आप, इसको आयोटा से मल्टीप्लाई कर देना है, मतलब इमेजिनरी नंबर, पता है आपको I I square equal to minus one, basic सा कॉन्सेप्ट है। तो आयोटा एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, आयोटा एन सी वन और यहाँ पे हो जाएगा sine x plus iota N C two और यहाँ पे हो जाएगा sine two x plus dot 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 plus iota N C N और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास साइन एन एक्स, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इन दोनों को प्लस कर देना है, यानी कि सी प्लस आयोटा एस निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एन सी जीरो, ये वाला पार्ट तो अकेले रह गया, और जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो देखो इस वाले पार्ट में यहाँ पे एन सी वन है, यहाँ पे आपका एन सी वन है, दोनों कॉमन आ जाएगा ना, तो मैं डायरेक्ट कॉमन लेके लिख दूँ क्या, तो एन सी वन जब कॉमन लूंगा तो यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा कॉस एक्स प्लस आयोटा, यहाँ पे कितना हो जाएगा साइन एक्स, ठीक है, एंड देन प्लस अब इन दोनों में एन सी टू कॉमन आ जाएगा, राइट। तो एन सी टू कॉमन लूंगा तो यहाँ पे हो जाएगा cos two x plus iota, यहाँ पे हो जाएगा साइन टू एक्स, ठीक है, and then plus dot dot plus यहाँ पे आ जाएगा कॉमन कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, यहाँ पे ए वाला आ जाएगा N C N, N C N और यहाँ पे हो जाएगा cos n x plus iota और यहाँ पे हो जाएगा साइन एन, राइट, ठीक है। ये हमने लिख लिया। लिखने का क्या फ़ायदा हुआ, देखिए तो यहाँ पे बाइनोमियल एक्सपेंशन का एक फॉर्मूला यूज करेंगे, तो उससे पहले आप एक चीज़ समझिए, ज़्यादा आसान हो जाएगा यूज करना। ये जो लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है देखिएगा ध्यान से, e to the power iota x equal to क्या लिखते हो आप, cos x plus iota sine x, ठीक है। और इस फॉर्मूले का नाम क्या है, तो Euler's formula, ठीक है, Euler's formula हम इसको बोलते हैं, ओके, ठीक है। और अब देखिए ये पहला पार्ट, अब यहाँ पे मैं लिखूंगा e to the power iota two x equal to हम लोग लिख सकते हैं ना cos two x plus iota कितना हो जाएगा साइन टू एक्स, ठीक है। अब ये ई टू the power जो ये लिखा हुआ है मेरे पास, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, e to the power iota x और इसका स्क्वायर, बात एक ही है ना, ठीक है, ये पूरा एक साथ हो गया। सिमिलरली लास्ट वाले को अप टू जितने टर्म है सबको लिख सकते हो आप, जैसे जैसे पावर रहेगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है अभी टू the power iota और यहाँ पे लिखा हुआ है आयोटा और यहाँ पे लिख लेंगे n x which is equal to यहाँ पे हो जाएगा cos n x plus iota और यहाँ पे लिख लेंगे साइन और यहाँ पे हो जाएगा एन एक्स, ठीक है। अब देखो इसको मैं क्या लिखूंगा, इसको मैं लिखूंगा e to the power iota x और यहाँ पे ऐसे पावर एन, ठीक है ना, ओके। तो अब हम लोग कहाँ से आते हैं, यहाँ से, यानी कि ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है c plus iota s equal to one plus e to the power iota x और एन सी वन तो छोड़ ही दिया मैंने, एन सी वन में तो लिखना जरूरी था, यहाँ पे लिख दूँ क्या एन सी वन, ठीक है, and then plus N C two e to the power iota x और यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ था, अगला में पावर थ्री आएगा अप टू सो वन, यहाँ पे एन सी एन और e to the power iota x and then power n, ठीक है। यूज कर लें बाइनोमियल एक्सपेंशन का, one plus x to the power n का क्या फॉर्मूला होता है, N C zero x to the power zero, यानी कि वन प्लस यहाँ पे लिखते हो ना N C one x plus यहाँ पे लिखते हो N C two x square plus up to so चलता है, ठीक है। देखो कंपेयर कर लो, ये आपका एक्स की जगह काम नहीं कर रहा है, तो हम लोग लिख सकते हैं c plus iota s equal to one plus e to the power iota x और पावर कितना हो जाएगा एन, ठीक है। अब हमें सी भी निकालना है, हमें एस भी निकालना है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये आ गया कि हमें जो निकालना था उसको तो हमने एस माना, वो तो निकाल ही लूँगा, साथ ही साथ मैं यहाँ पे सी भी निकाल दूंगा। तो क्वेश्चन ये तो पूछा ही, क्वेश्चन आपको ये भी तो पूछ सकता है, इसका भी सम पूछ सकता है, तो एक साथ आपने दो दो क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कर लिया, मतलब यहाँ से इसका वैल्यू भी यहाँ से निकल जाएगा। ओके, तो देखिए c plus iota is equal to this. अब क्या करना है आपको, यहाँ पे कंफर्म है ना कि ये रियल पार्ट है और ये इमेजिनरी पार्ट है, मतलब रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ आपको इक्वेट करना है और इमेजिनरी को इमेजिनरी के साथ। इसके लिए आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। कैसे करेंगे ध्यान से देखिएगा, अब पूरा सिंप्लीफिकेशन का खेल है, नॉर्मल बेसिक सा। तो one plus e to power iota x को cos x plus iota sine x लिख लें, एंड पावर कितना हो जाएगा एन। कहने का मतलब है ना इसको आपको दो पार्ट में ब्रेक कर देना है, जिसमें एक पार्ट रियल दिखे एक पार्ट इमेजिनरी, ठीक है। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते रहिए। अब देखिए क्या करेंगे, वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, कितना हो जाएगा two cos square x by two. अब देखिए यहाँ पे एंगल हाफ में आ गया ना, तो इसको भी हाफ में कर दें क्या, बस यही यही चीज़ आपको सीखना है।
कैसे कैसे प्रोसीड करना है, ठीक है। एंड देन पावर कितना हो जाएगा तीन, और ये चल रहा है दिस इक्वल टू, इन दोनों में कॉमन कितना आ गया तो two cos x by two, तो यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास cos x by two plus iota, और यहाँ पे हो जाएगा sine x by two and whole power कितना है n, which is equal to, देखो सब मल्टीप्लिकेशन में है तो टू टू पावर एन कर दो और यहाँ पे कॉस टू पावर एन और यहाँ पे एक्स बाई टू कर दो और इन टू। आप देखो यहाँ पे या तो दिस पावर एन है ना तो डी माइवर थ्योरम अप्लाई कर लो, नहीं याद है ना तो यूलर से भी काम चल जाएगा। देखो आ, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, e to e to power iota x by two and power n लिख सकता हूँ बिल्कुल। तो आप देखो मैं यहाँ पे लिखूंगा c plus iota s equal to two to power n, यहाँ पे लिखा कॉस टू पावर एन, यहाँ पे लिखा हुआ एक्स बाई टू, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ था ई टू पावर दिस, इसको मल्टीप्लाई करके ऐसे लिख लो e to the power iota n and then x by two, right, ठीक है, which is equal to two to power n, यहाँ पे लिखेंगे कॉस टू पावर एन, यहाँ पे लिख लेंगे एक्स बाई टू, और इसको अगेन Euler's formula, ये पूरा आपका एक एंगल की तरह काम करेगा, ठीक है। तो cos n x by two plus iota and then sine n यहाँ पे लिख लूँगा, और यहाँ पे देखो ब्रेक हो गया ना दो पार्ट में, बस इसको मल्टीप्लाई कर देना है two to power n cos to power n, यहाँ पे हो जाएगा एक्स बाई टू और यहाँ पे हो जाएगा cos n x by two, right, ठीक है, एंड देन प्लस आयोटा और यहाँ पे हो जाएगा two to power n cos to power n, यहाँ पे हो जाएगा एक्स बाई टू और इन टू यहाँ पे हो जाएगा sine n x by two which is equal to c plus iota s, c plus iota s. Equating the real and imaginary part, यानी कि सी का वैल्यू ए आ गया और हमारे पास एस का वैल्यू हमारे पास ई आ गया। आंसर हमें एस निकालना था ना, कितना हो गया two to power n and then cos to power n, यहाँ पे लिख लेंगे एक्स बाई टू और यहाँ पे हो जाएगा sine n and then x by two. तो यहाँ पे कॉस है, यहाँ पे साइन है, power n n x by two, cos sine याद रखना, आप याद रखोगे मैं ही याद रखूंगा, मैं ही बना रहा हूँ video. Cos this sine this, cos हाँ यहाँ पे साइन, यहाँ पे sine x by two, but यहाँ पे साइन, यहाँ पे, यानी कि ये हमारा आंसर आ गया। देखो अब यहाँ पे आप सी का वैल्यू भी आपको निकल जाएगा ना, सी का वैल्यू आया हुआ है तो अगर वो क्वेश्चन पूछेगा यानी कि ये पूछेगा निकालने के लिए जो मैंने यहाँ पे किया ये वाला, तो भी आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो था ना अच्छा क्वेश्चन, पर जरूर इस वीडियो को देखने से पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और अपना प्रिपरेशन चेक कीजिए अभी तक, ठीक है। और डिमोटिवेट नहीं होना है, मोटिवेट रहिए, हमेशा पॉजिटिव सोचते रहिए, आपका बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा अगर आपने अच्छा प्रैक्टिस किया है, आपने बहुत मेहनत किया है, क्योंकि मेहनत कभी बेकार नहीं जाता, चाहे कोई भी हो। Thank you.